नमस्कार, मेरा नाम है रवि, आपका स्वागत करता हूं arthvardhan चैनल में। आज हम रिव्यू करने वाले हैं tata flexi cap fund के बारे में। इस फंड की हम launch date, asset allocation, fund type, fund performance, top holdings, investment options, expense ratio और क्या यह फंड आपके लिए सूटेबल है कि नहीं उसके बारे में हम बात करेंगे। पहले हम ये समझ लेते हैं कि flexi cap fund होता क्या है। flexi cap fund में fund manager को पूरी आज़ादी रहती है कि वो अक्रॉस द मार्केट कैप और अक्रॉस द सेक्टर किसी भी स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इसमें मार्केट कैप की किसी भी तरीके की रिस्ट्रिक्शंस नहीं रहती है। ये फंड लॉन्च हुआ था फर्स्ट सितंबर 2018 को। इस फंड का साइज है 2047 करोड़ का। ये एक एक्टिव फंड है। इस फंड का exit load है 1% फॉर 1 ईयर। इसमें किसी भी तरीके का लॉक इन पीरियड नहीं है और इस फंड का benchmark है निफ्टी 500 TRI। अगर इस फंड के एक्सपेंस रेशियो की बात करें तो डायरेक्ट मोड में 0.75% है और रेगुलर मोड में 2.15% है। इस फंड का टर्नओवर है 60.06% और इस फंड ने अल्फा जनरेट किया है 1.35% का, जो कि थोड़ा सा कम है। और इस फंड का स्टैंडर्ड डेविएशन है 18.65%। अगर हम अल्फा और स्टैंडर्ड डेविएशन के बीच के कंपैरिजन को चेक करें तो हम यहाँ पर देख सकते हैं कि स्टैंडर्ड डेविएशन थोड़ा सा ज़्यादा है, जो कि कम होना चाहिए था। अगर इस फंड के asset allocaion की बात करें तो इस फंड में लार्ज कैप में 71% का asset allocaion किया है, मिड कैप में 20% का और स्मॉल कैप में 9% का asset allocaion किया गया है। ये एक ओपन एंडेड फंड है, मतलब आप इस फंड में कभी भी अपने पैसों को इन्वेस्ट कर सकते हो और कभी भी अपने पैसों को रिडीम कर सकते हो। अगर इस फंड के परफॉर्मेंस की बात करें तो इस फंड ने एक साल में 17.80% का रिटर्न दिया है, तीन साल में 16.22 और ये फंड जब से लॉन्च हुआ है तब से इस फंड ने 14.94% तक का कंसिस्टेंट रिटर्न दिया है, जो कि बहुत ही शानदार है। अगर लमसम इन्वेस्टमेंट की बात करें तो अगर आपने 1 लाख रुपए एक साल पहले इन्वेस्ट किया होता तो आज उसका वैल्यू होता 1.18 लाख रुपीस। तीन साल पहले इन्वेस्ट किया होता तो आज उसका वैल्यू होता 1.57 लाख रुपीस। अगर SIP के तौर पर बात करें तो अगर आपने 10,000 रुपीज़ पर मंथ की SIP स्टार्ट करी होती तो आपका एक साल में इन्वेस्टेड अमाउंट होता 1.2 लाख और आपका रिटर्न होता 1.23 लाख। तीन साल पहले अगर आपने SIP स्टार्ट करी होती तो इन्वेस्टेड अमाउंट होता 3.6 लाख और आपका रिटर्न होता 4.79 लाख। ये सारे फिगर्स CAGR में कैलकुलेटेड है। अगर tata flexi cap fund के सेक्टर होल्डिंग की बात करें तो सर्विसेज सेक्टर में 21.35%, फाइनेंशियल सेक्टर में 19.29%, कंस्ट्रक्शन सेक्टर में 15.24%, कंज्यूमर स्टेपल्स में 10.28%, मेटल्स एंड माइनिंग्स में 9.91% और कम्युनिकेशन सेक्टर में 5.57% का asset allocaion किया गया है।
अगर इस fund के टॉप टेन होल्डिंग्स की बात करें तो इस fund में आईसीआईसीआई बैंक में 8.64 परसेंट का asset allocaion किया है, रिलायंस इंडस्ट्रीज में 6.4 परसेंट, इन्फोसिस में 6.03, एचडीएफसी में 4.98, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज में 4.83, आईटीसी में 3.38, अंबुजा सीमेंट्स में 3.07, एचसीएल टेक्नोलॉजीज में 2.89, टाइटन कंपनी में 2.74 और एक्सिस बैंक में 2.47। अगर आपको अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करना है तो मिनिमम 500 रुपीज़ पर मंथ आप अपनी एसआईपी स्टार्ट कर सकते हैं। जबकि आप जबकि अगर आपको लमसम इन्वेस्टमेंट करना है तो मिनिमम 5000 रुपीज़ से आप अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। इस fund के fund manager हैं सोनम उदासी, जिनको 24 साल से भी ज़्यादा का एक्सपीरियंस है। Tata Mutual fund को ज्वाइन करने से पहले वे IDBI capital market services limited, Quantum group, GM financial AMC, ASK Raymond और जेम्स एंड ब्रिक्स सिक्योरिटीज के साथ में काम कर चुके हैं। अगर इनके एजुकेशन क्वालिफिकेशन को चेक करें तो इन्होंने अपना पीजीडीबीए कंप्लीट किया है फाइनेंस से। अब मेरा क्या मानना है इस fund के बारे में वो मैं आपको बताता हूँ। अगर आपको long term के लिए इन्वेस्टमेंट करना है तो बेशक ये fund आपके लिए सही है। अगर आप स्टेबल portfolio चाहते हो तो आप इस fund में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। अगर आप डिसिप्लिन इन्वेस्टर हो तो आप इस fund में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। लेकिन अगर किसी को शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना है या फिर कोई रिटायर्ड पर्सन है तो इस fund के अलावा आपको दूसरे इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस को चूज़ करना चाहिए, या फिर आप इस fund में इन्वेस्टमेंट करने के साथ डेट में भी थोड़ा इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। Thank you.